मैं एल्बर्ट आइंस्टाइन आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मुझे अपने विचारों को रखने का एक मौका दिया और शायद हिस्ट्री के सबसे बड़े और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पर मैं क्या सोचता हूँ, उन विचारों को जानने की इच्छा जताई। काफ़ी दुख के साथ मुझे यह कहना पड़ रहा है कि अमेरिका एक भ्रम में जी रहा है, एक ऐसा भ्रम जो बहुत ही खतरनाक है। इस देश को यह लग रहा है और यह देश इस भ्रम में है कि एटॉमिक बॉम्ब इस देश को सुरक्षित बना देगा। यह भ्रम मुख्य रूप से इसलिए पनपा क्योंकि इस देश ने पहला एटॉमिक बॉम्ब बनाने में सफलता प्राप्त करी थी। हमने एटॉमिक बॉम्ब बनाया और वो भी जर्मनी के पहले। इस चीज़ ने हमको एटॉमिक बॉम्ब पर बहुत ही ज़्यादा विश्वास और विश्वास ही नहीं, मैं तो कहूँगा अंधविश्वास दे दिया है। हमको यह लगने लगा है कि मिलिट्री सुपीरियॉरिटी से ही हम इस दुनिया में पीस को पा सकेंगे। हम इस भ्रम में हैं कि हमारे एटॉमिक बॉम्ब को देखकर हमारा विरोधी डर जाएगा और इस प्रकार इस ह्यूमैनिटी पर, इस पूरी दुनिया के सभी लोगों पर सुख और शांति की एक कवच सी आ जाएगी जिसको कोई भेद नहीं पाएगा। अगर मैं आपको एक सेंटेंस में, संक्षेप में बताऊं कि हमने पिछले पाँच सालों में क्या किया है, तो वो ये है। हमने पिछले पाँच सालों में सिर्फ और सिर्फ मिलिट्री सुपीरियर पावर को पाने में लगा दिए हैं। हमने पिछले पाँच सालों में हर एक कदम ले लिया जो हमको मिलिट्री सुपीरियॉरिटी की तरफ ले जाए। हमने कुछ कसर नहीं छोड़ी, कितना भी कॉस्ट लगा नहीं सोचा, किस एक्सपेंस पे किया नहीं सोचा। हमारा मकसद यही था कि हमको इस दुनिया में सबसे ज़्यादा ताकतवर देश बनना है। मानो पिछले पाँच सालों में हमने अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली हो और हम भागे जा रहे हों मिलिट्री सुपीरियॉरिटी की तरफ, लेकिन हम भूल रहे हैं कि इस सुपीरियॉरिटी के लिए हमको कितनी बड़ी प्राइस पे करनी पड़ सकती है। मुझे दुख है कि इंसान ने एटॉमिक बॉम्ब बनाया, लेकिन शायद आपको यह बात सुनकर हैरानी होगी क्योंकि एटॉमिक बॉम्ब बनाया गया है उसी प्रिंसिपल पर जो मैंने खोजा था। वो प्रिंसिपल था E equals to M C square. E equals to M C square equation ने एटॉमिक बॉम्ब को बनने में मदद करी थी। और यूं तो वैसे मैंने खुद ने एटॉमिक बॉम्ब नहीं बनाया, लेकिन मेरी ज़िंदगी भर की रिसर्चेस और मेरे साइंटिफिक मेथडोलॉजीज से एटॉमिक बॉम्ब बनना पॉसिबल हुआ है।
E equals to M C square यह बताता है कि एक एटम की एनर्जी उसके total mass multiplied by speed of light के स्क्वायर से निकाली जा सकती है। सिंपल भाषा में बोलूँ तो एक एटम को तोड़कर इतनी एनर्जी निकल सकती है जितनी शहरों और देशों को तबाह कर दे। अनलिमिटेड पावर। और मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैं जीता हूँ शांति के लिए, लेकिन मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा भी समय था जब मैंने अमेरिका के प्रेसिडेंट को एक लेटर में लिखकर बोला कि हमारे पास भी एटॉमिक बॉम्ब होना चाहिए, क्योंकि मुझे उस वक्त खबर मिली थी कि जर्मन्स मेरे बनाए गए E equals to M C square के फॉर्मूले पर काम करते हुए एटॉमिक बॉम्ब बनाने के रास्ते पर निकल चुके हैं। अगर मुझे ये पता होता कि वो फेल हो जाएँगे तो मैं कभी भी अमेरिका को यह नहीं बोलता कि हमारे पास भी एटॉमिक बॉम्ब होना चाहिए। और मैं गलत था। मैं जाने अनजाने में एक ऐसी चीज कर डाला हूँ जिसकी वजह से इंसानों के पास ऐसी शक्ति आ गई है कि वो पूरी एग्जिस्टेंस को खत्म कर दे। इस गलती का एहसास मुझे तब हुआ जब मैंने हिरोशिमा पर गिरे हुए एटॉमिक बम की वजह से उन शहरों की दुर्गति देखी। एक एटम ने फूटकर एटॉमिक बम का रूप लिया और उससे पूरा का पूरा शहर तहस महस हो गया। उस शहर में रहने वाला हर एक व्यक्ति या तो मर गया या जिंदगी भर के लिए अपंग हो गया। साथ ही साथ हमने इस दुनिया में जितनी रेडिएशन दे दी है उसका बुरा प्रभाव भी हमको आने वाले समय में देखने को मिलेगा। अमेरिका यह सोचता है कि ये साइकोलॉजिकल एटीट्यूड बनाकर, मिलिट्री सुपीरियरिटी बनाकर हम इस दुनिया में पीस को ले आएँगे। लेकिन कैसे? मैं पूछता हूँ कैसे? दुनिया भर में अपने मिलिट्री बेसिस को बनाना, अपनी इकोनॉमी को स्ट्रेंथन करना और अपने पोटेंशियल एलाइज से मिलकर काम करना, यह सब समझ में आता है। लेकिन मुझे यह समझ नहीं आता कि ऐसी पावर जो इस दुनिया को ही ख़त्म कर दे, उससे शांति कैसे बनेगी। आज इंसानों को इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल थिंकिंग से रोका जा रहा है। हम उनको रेडियो के ज़रिए, न्यूज़पेपर के ज़रिए और स्कूल के ज़रिए सोचना सिखा रहे हैं और हम हमारे देशवासियों को खुद से कुछ सोचना नहीं सिखा पा रहे। हम उनकी थिंकिंग को और माइंडसेट को चेंज कर रहे हैं और पूरा का पूरा कंट्रोल में ले रहे हैं। अमेरिका और रशिया के बीच में हमेशा से ही तनाव बना हुआ है, लेकिन हमारी मिलिट्री को और मजबूत करना यह हमेशा से ही एक प्रिवेंटिव मेजर रहा है। लेकिन एटॉमिक बॉम्ब के आने के बाद सिचुएशन बहुत बदल गई है। जल्द ही हाइड्रोजन बॉम्ब आ जाएगा और यह एक बहुत ही ज़्यादा अटेनेबल गोल है।
इस देश के प्रेसिडेंट हाइड्रोजन बॉम्ब को बनाने के लिए Scientist पर बहुत प्रेशर डाल रहे हैं। और अगर ये सक्सेसफुल हुआ तो हमारे पूरे एटमॉस्फेयर में रेडियो एक्टिव पॉइजनिंग हो जाएगी। हमारी सांस लेने की हवा दूषित हो जाएगी और सब दूर रेडियो एक्टिव मटेरियल पाया जाने लगेगा। ये रेडियो एक्टिव मटेरियल इस संसार से ज़िंदगी का नामो निशान मिटा देगा। और यह बात बहुत दूर की बात नहीं है। यह सब जल्दी पॉसिबल है। बात अब बहुत आगे बढ़ चुकी है। अब हर एक देश एक दूसरे के आगे निकलने के लिए तेज़ी से डेवलपमेंट करते जा रहा है। हर एक देश अपने आप को और मिलिट्री के रूप में सुपीरियर बनाने के होड़ में लग गया है। अगर हम इस ही रास्ते पर चलते गए और रुके नहीं या पलटे नहीं तो इंसानों का खात्मा बहुत ही नज़दीक है। एटम को तोड़कर उसमें से एनर्जी निकालकर एक शहर को बर्बाद कर देना, लोगों को मार देना, लाखों करोड़ों लोगों को तबाह कर देना, यह कैसा पीस, यह कैसी शांति। अब आपके मन में यह सवाल आ रहा होगा कि अगर यह इतना खतरनाक है तो हम रुकते क्यों नहीं? तो इसका जवाब यह है कि यह एक साइकिल है जिसको चलाना आसान था, लेकिन अभी इसने जब स्पीड पकड़ ली है, अब इसको रोकना मुश्किल हो गया है। लेकिन हम सभी को अब दिमाग से काम लेने की ज़रूरत है, दिमाग से काम, इस होड़ से बाहर निकलने की ज़रूरत है। लेकिन क्या ये पॉसिबल है? मुझे लगता है बिल्कुल पॉसिबल है। हम सभी को अपने एटीट्यूड को चेंज करना पड़ेगा, खासकर अमेरिका और रशिया को, अमेरिका और रशिया को याद रखिए, क्योंकि ये दोनों देश एक दूसरे के गले तक आ गए हैं। हमको यह समझना पड़ेगा कि हम दुश्मन को तो हरा देंगे, लेकिन जो मेंटेलिटी क्रिएट हुई है वॉर की वजह से, युद्ध की वजह से, उसको कैसे हटाएँगे? पीस को पाने का एक ही तरीका है, सभी स्टेप्स ऐसे लो जो आगे जाकर कभी भी कॉन्फ्लिक्ट का कारण नहीं बने। हमारे पॉलिटिकल व्यूज से लेकर लीडिंग पॉइंट ऑफ व्यूज तक सब कुछ बदलना होगा। हमको इस सवाल का जवाब देना होगा कि एक पीसफुल को एग्जिस्टेंस के लिए और कोऑपरेटिव नेशंस के लिए क्या-क्या करना ज़रूरी है। सबसे पहले हमको अपने म्यूचुअल फियर को हटाना पड़ेगा, क्योंकि आज हमें फियर है कि अगर हम डीमिलिटराइज हो जाते हैं, अगर हम अपनी मिलिट्री को बंद कर देते हैं, तो हमको दूसरा व्यक्ति मार गिराएगा। तो हमको इसीलिए एक साथ हम सभी की मिलिट्री को रिनाउंस करना पड़ेगा।
छोड़ देना पड़ेगा। एक एग्जीक्यूटिव बॉडी को बनाना पड़ेगा जो ये डिसाइड करे कि किस नेशन के पास कितने हथियार होने चाहिए और कौन कौन से हथियार होने चाहिए। हमको मीन्स ऑफ़ मास डिस्ट्रक्शंस जैसे एटॉमिक वेपन्स को हटाना पड़ेगा। हमको एक दुनिया की गवर्नमेंट बनानी पड़ेगी, जैसे एक देश की गवर्नमेंट होती है और वो अपने देश को चलाती है, वैसे एक पूरे दुनिया की गवर्नमेंट जो पूरे दुनिया को चलाए। हमको म्यूचुअल ट्रस्ट की ज़रूरत है, एक दूसरे पर विश्वास की ज़रूरत है, जस्टिस और पुलिस पर विश्वास की ज़रूरत है, इंडिविजुअल्स पर विश्वास की ज़रूरत है। यह करना बहुत ही लंबा काम लगता है, बहुत ही मुश्किल काम लगता है, लेकिन यह काम पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। इसके लिए म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बनाने की ज़रूरत है इस दुनिया में, और अमेरिका को हमको दोस्ती का पहला हाथ बढ़ाना पड़ेगा, तभी हम इस दुनिया में शांति को पा पाएँगे। और हमको एटॉमिक बॉम्ब जैसे वेपन्स ऑफ़ मास डिस्ट्रक्शंस को हटाना पड़ेगा, रिनाउंस करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने देखा है एटॉमिक पावर अनलिमिटेड है और ऐसी पावर इंसान के पास कभी नहीं होनी चाहिए। धन्यवाद।
दोस्तों, मेरा नाम है अश्विन सिंह चौहान और आपका एक और Global Kahaniyan वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज हमने इस वीडियो में देखा कि किस तरह अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक स्पीच में हमको कई बातें बताई, लेकिन उनमें से मुख्य बात यह थी कि उन्होंने एक फॉर्मूला ईजाद किया था जिसका आगे चलकर यूज हुआ एटम बॉम्ब बनाने में, और उनको बहुत रिग्रेट हुआ इस चीज़ का कि उन्होंने ऐसा क्यों करा, उन्होंने क्यों उनकी रिसर्च आगे चलकर ऐसी इस चीज़ में काम आई, और एक समय पर उन्होंने भी एटम बॉम्ब बनाने का साथ दिया था। ये उनका परिवर्तन तब आया जब उन्होंने हिरोशिमा पर बम गिरते हुए देखा और कैसे ह्यूमन लाइफ को ख़त्म हो जाती है एटम बम के द्वारा, ये उन्होंने देखा, तब उनका मन पूरा चेंज हो गया था। इससे हम कई चीज़ें सीख सकते हैं दोस्तों। इससे हम ये सीख सकते हैं कि कैसे हमको आगे वाली चीज़ें को सोचकर आज के स्टेप लेने चाहिए, क्योंकि आगे कुछ भी हो सकता है। आपका एक छोटा सा डिसीजन आगे चलकर बहुत बड़ा चेंज कर सकता है किसी भी चीज़ को, पॉजिटिव या नेगेटिव। और हमको आइंस्टाइन ने यह भी बताया है कि किस तरह स्पीच में भी बताया है कि किस तरह हमको हमारे सब स्टेप्स को उस तरह लेना चाहिए कि ह्यूमैनिटी के काम आए, और एक पर्सनल प्रेफरेंस से बढ़कर हमको पर्सनल हमारी अपनी खुद की इच्छाओं को पीछे रखकर पूरी दुनिया भर की इच्छाओं को आगे रखना चाहिए और इस दुनिया को सबसे पहले रखकर, एक ह्यूमैनिटी को पहले रखकर हमको सब स्टेप्स लेनी चाहिए। तो ये सब चीज़ें हम इस स्पीच से समझ सकते हैं और हमको समझ लेनी चाहिए ये सब चीज़ें, क्योंकि ऐसी बड़ी हस्ती हमको बताती है ये चीज़। तो ये था हमारी स्पीच का एक एनालिसिस, और Global Kahaniyan में हम हर दिन एक एनालिसिस करते हैं कि बड़ी हस्ती की एक बड़ी बेहतरीन स्पीच का। तो अगर आपने अभी तक लाइक लाइक नहीं करा है वीडियो को, सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल को, तो आप बिल्कुल लाइक और सब्सक्राइब करें और मुझसे जुड़े रहिए इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर और हर जगह। धन्यवाद।